हेलो एवरीवन, चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं होम साइंस का आज का टॉपिक। DIGESTIVE SYSTEM से जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैंने यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड कराने की कोशिश की है। I hope आज का सेशन आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए टेलीग्राम चैनल डेफिनेटली ज्वाइन कर लीजिएगा, ये सारे नोट्स हम वहाँ पे शेयर करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर हमारा वन लाइनर के फॉर्म में है कि चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो पाचन है, पाचन कैसी क्रिया है? तो पाचन एक अपचय क्रिया है। क्या है? अपचय क्रिया है। दूसरा हो जाता है एक स्वस्थ मनुष्य में पाचन की पूरी प्रक्रिया कितने समय में पूरी होती है? पूरा प्रोसेस जो है वो DIGESTIVE SYSTEM का कितना समय में पूरा होता है? तो 24 से 72 घंटे में। तीसरा आ जाता है हमारा पाचक अंगों में मुख्य रूप से क्या होता है? तो पाचक अंगों में मुख्य रूप से होता है पोषण नाल या आहार नाल। पोषण नाल या आहार नाल या फिर एलिमेंट्री कैनाल, इसे ही क्या कहते हैं? पोषण नाल। पाचक अंग में मुख्य रूप से यही होता है। इस तरीके से होता है ना, यहाँ से मुख से जाता है, मुख से जाता है, फिर यही देखिए यही यहाँ पर फूल जाता है, ऐसा नहीं कि यहाँ पर क्रैक हो गया, तो यही फूल जाता है, फिर ये आमाशय हो जाता है, आमाशय के बाद ये छोटी आंत हो जाता है इस तरीके से, और छोटी आंत के बाद यही आहार नाल बड़ी आंत में कन्वर्ट हो जाता है। तो नाल वही है, सिर्फ इसके काम अलग-अलग होने की वजह से इसको अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया जाता है। पूरा आहार नाल पूरा ही पोषण नाल है, एक ही है, ठीक है, पूरी नली एक ही है, कहीं से भी कोई क्रैक नहीं है, कोई ज्वाइंट नहीं है, सिर्फ इसके काम अलग-अलग होते हैं होने की वजह से चीज़ें इसको अलग-अलग हम लोग पढ़ते हैं। बात समझ में आ रही है? आगे देखते हैं। आहार नाल की सामान्यतः लंबाई कितनी होती है, यानी पूरा आहार नाल इसकी लंबाई बताइए तो 9 मीटर या 30 फीट होती है। <clears throat> पूरे आहार नाल की लंबाई कहाँ से लेकर, मुख से लेकर गुदा तक, मुख से लेकर गुदा तक पूरे आहार नाल की लंबाई कितनी हो जाती है? तो 9 मीटर या फिर 30 फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, आहार नाल की भित्ति किन पेशियों की बनी होती है? आहार नाल की भित्ति अनैच्छिक पेशियों से, यानी कि हमारी ये इच्छा के विरुद्ध काम करती है, तो इसलिए अनैच्छिक पेशियों की बनी होती है। पाचक, नेक्स्ट पे आते हैं, पाचक प्रणाली के मुख्य अंग बताइए। तो पाचक प्रणाली के मुख्य अंग कौन कौन से? तो मुख हो जाता है, ग्रसनी हो जाता है, ग्रास नली, आमाशय, छोटी आंत, बड़ी आंत, मलांत्र या मलाशय रेक्टम जिसे कहते हैं, गुदीय नली, गुदा या मलद्वार, ये हो जाते हैं पाचक नली के मुख्य अंग। अब पाचक नली के, पाचक प्रणाली के सहायक अंग ध्यान रखिएगा कौन कौन से होते हैं जो हेल्पिंग ऑर्गन्स है। तो हो जाते हैं दांत, ओठ, जीवा, कपोल, लार, लार ग्रंथियां, अग्नाशय, यकृत और पित्ताशय। ये सब क्या है? ये सब सहायक अंग हैं, पाचन प्रक्रिया के ये सहायक अंग हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पाचक नली की भित्ति कितने ऊतक परतों की बनी होती है?
पूरा आहार नाल जो होता है वो कितने ऊतक से बना होता है, कितनी परतों से बना होता है? तो तीन परतों से बना होता है, चार परतों से बना होता है। कौन कौन से? बाह्य आवरण को तंतुमय ऊतक के बने होते हैं। पेशी परत जो है वो अनैच्छिक अथवा चिकनी पेशी की बनी होती है और श्लेष्मिक परत संयोजी ऊतक के बने होते हैं और श्लेष्मिक कला यानी कि म्यूकस मेम्ब्रेन से संयोजी ऊतक के बने होते हैं। नेक्स्ट आते हैं, हमारे मुख में लार ग्रंथियां कितनी होती हैं? तो हमारे मुख में देखिए लार ग्रंथियां तीन तरह की होती हैं। कर्णमूल या पैरोटाइड ग्रंथि यह सबसे बड़ी लार ग्रंथि है। अब अधोहनुज या फिर सब मैंड्यूलर ग्रंथि, अवजीवी या सबलिंग ग्रंथि यह सबसे छोटी लार ग्रंथि है। सबसे बड़ी कौन सी है? तो कानों के पास जो पाई जाने वाली लार ग्रंथि है सबसे बड़ी होती है और जो जीवा के नीचे पाई जाती है सबसे छोटी लार ग्रंथि है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लार कैसा होता है? तो लार अम्लीय होता है। लार का पीएच मान कितना होता है? 6.35 से लेकर 6.85 तक। प्रतिदिन लार का उत्पादन एक स्वस्थ व्यक्ति कितना करता है? तो डेढ़ लीटर तक करता है। आगे देखते हैं, लार में जल की मात्रा कितनी होती है? तो 99% लार में जल की मात्रा होती है। लार में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो लार में म्यूसिन प्रोटीन पाया जाता है। म्यूसिन का मुख्य कार्य बताइए, भोजन को चिकना बनाना। ठीक है, टाइलिन क्या करता है? डेक्सट्रीन में कन्वर्ट करता है कार्बोहाइड्रेट को, और जबकि म्यूसिन क्या करता है? भोजन को चिकना यानी लुगदी बनाने में हेल्प करता है। टाइलिन किस पर क्रिया करता है? तो पके हुए स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट पर टाइलिन क्रिया करता है। टाइलिन स्टार्च को किसमें बदलता है? तो माल्टेज या डेक्सट्रीन में बदलता है। ठीक है, बैक्टीरिया नष्ट करने वाला एंजाइम है, कौन बैक्टीरिया नष्ट करता है? तो लाइसोजाइम जो होता है वो बैक्टीरिया नष्ट करने वाला एंजाइम है। लार के पीएच स्तर को सामान्य कौन बनाए रखता है? तो बाइकार्बोनेट जो होते हैं लार के पीएच स्तर को सामान्य बनाए रखते हैं। ग्रास नली या ईसोफेगस, ग्रास नली को क्या कहते हैं? ईसोफेगस भी कहते हैं। तथा डिओडिनम के बीच कौन सा पाचक अंग स्थित होता है? तो ग्रास नली और ईसोफेगस या, या फिर डिओडिनम के बीच कौन सा पाचक अंग स्थित होता है? तो आमाशय स्थित होता है। गैस्ट्रिक जूस यानी जठर रस का स्रावण कहाँ से होता है? तो आमाशय से होता है। काइम बनाने में कौन सा रस सहयोग देता है? तो काइम बनाने में जठर रस सहयोग देता है। भोजन को मथने का कार्य कहाँ संपन्न होता है? तो आमाशय में भोजन को मथने का कार्य संपन्न होता है। भोजन का अस्थायी भंडारण कहाँ होता है? तो आमाशय में, यानी कि कुछ देर तक आमाशय में भोजन मथा जाता है, उसके बाद ही चीज़ें आगे बढ़ती हैं। आगे बढ़ते हैं, आमाशय में के जठर रस में कौन सा अम्ल और कौन सा एंजाइम पाया जाता है? जठर रस में कौन सा अम्ल और कौन सा एंजाइम पाया जाता है? अम्ल देखिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है, एंजाइम पेप्सिनोजेन, रेनिन और लाइपेज एंजाइम पाया जाता है। पेप्सिनोजेन जो कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की उपस्थिति में किसमें बदल जाता है? पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। निकलता है पेप्सिनोजेन के रूप में, हाइड्रोक्लोरिक के संपर्क में आते ही पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, तो रेनिन और लाइपेज ये तीनों एंजाइम निकलते हैं कहाँ से? आमाशय से। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जठर रस का पीएच मान बताइए। तो जठर रस का पीएच मान हो जाता है पॉइंट नाइन से लेकर वन पॉइंट फाइव। ठीक है, जठर रस से क्या कराता है, भोजन को अमाशय में अम्लीय माध्यम बनाता है, सारे बैक्टीरिया नष्ट करता है और अम्लीय माध्यम में बना देता है। पेप्सिनोजेन पेप्सिन में परिवर्तित होता है तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की उपस्थिति में। पेप्सिन किसका पाचन करता है, तो पेप्सिन प्रोटीन पर क्रिया करके उसका पाचन करता है। पेप्सिन प्रोटीन को किसमें बदलता है, तो पेप्टोन में बदलता है। शिशुओं में कौन सा एंजाइम दूध को दही में कन्वर्ट करता है, तो रेनिन शिशुओं में दूध को दही में कन्वर्ट करता है। वसा का पाचन कहाँ से प्रारंभ हो जाता है, तो वसा का पाचन ध्यान रखिएगा आमाशय से ही प्रारंभ हो जाता है। आमाशय में वसा पर कौन सा एंजाइम कार्य करता है, तो आमाशय में वसा पर लाइपेज काम करता है। कौन सा एंजाइम दूध को पूरा पूरा पचाने में सहायता करता है, तो लाइपेज दूध को पूरे पाचन में सहायता करता है, क्योंकि प्रोटीन पच जाता है रेनिन से, रेनिन से क्या हो जाता है, दूध दही में कन्वर्ट हो जाता है, और वसा वाला पार्ट किससे कन्वर्ट हो जाता है, लाइपेज जो है वो वसा पर कार्य करता है दूध के, इसलिए दूध पच जाता है। आमाशय में भोजन की अनुपस्थिति में निकलने वाले जठर रस को क्या कहते हैं, यानी कि जब हम कभी फास्ट रखते हैं फिर भी क्या होता है, जठर रस जो है सामान्य मात्रा में थोड़ी थोड़ी मात्रा में निकलते रहते हैं, तो ऐसे रस को क्या कहते हैं, तो उपवासीय जठर रस कहते हैं, फास्टिंग गैस्ट्रिक जूस कहते हैं। जब हमारे आमाशय में कुछ नहीं होता, यानी जब हम फास्ट वगैरह रखते हैं तब भी हमारा आमाशय कार्य करता रहता है और जठर रस थोड़ी मात्रा में निकलते रहते हैं, और यही जठर रस उपवासी जठर रस कहलाते हैं। आमाशय से जठर निर्गम द्वार से गुदा तक फैला हुआ भाग क्या कहलाता है, पोषण नाल क्या कहलाता है, तो आंत कहलाता है। आंत कितने भाग में डाइवर्ट है, डिवाइड किया गया है, तो दो भाग में, छोटी आंत और बड़ी आंत। छोटी आंत के भाग कौन कौन से होते हैं, इससे क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आते हैं, तो इसको बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि छोटी आंत के कौन कौन से भाग होते हैं। तो ग्रहणी या ड्यूडेनियम, मध्यांत्र या जेज्यूनम, शेषांत्र और इलियम या फिर इलियम। ये क्या है, ये छोटी आंत के भाग हैं। कैसे देखिए, यहाँ पर देखिए, अगर इस पिक से आप देखेंगे आमाशय जहाँ पर खत्म होता है, ये आमाशय हो जाता है हमारा यहाँ पर खत्म, तो आमाशय जहाँ खत्म होता है यहीं से आ जाता है आपका ड्यूडेनियम वाला पार्ट, यानी कि छोटी आंत का प्रारंभ यहीं से हो जाता है। तो यही हो जाता है छोटी आंत का प्रारंभ, और ये हो जाता है हमारा ज्यूजेनियम। ज्यूजेनियम के बाद लास्ट का जो होता है पोर्शन वो कहलाता है शेषांत्र या इलियम कहलाता है। ठीक है, तो ये हो जाता है हमारा जेजुनम, ये हो जाता है हमारा ग्रहणी या ड्यूडेनियम, और ये हो जाता है हमारा इलियम। यहीं पे देखिए ध्यान रखिएगा, अग्नाशय रस और अग्नाशयी रस यानी कि पैनक्रियास से जो पैनक्रियाटिक जूस आता है और पित्त रस जो आता है पित्ताशय से यहीं पे मिलता है, कहाँ पर, ड्यूडेनियम में। आगे देखते हैं, छोटी आंत का प्रथम भाग क्या कहलाता है, तो ग्रहणी या ड्यूडेनियम कहलाता है। इलियम से बड़ी आंत में भोजन के प्रवाह पर नियंत्रण रखता है और सीकम के पदार्थों को वापस इलियम में आने से कौन रोकता है, तो इलिकोसिकल कपाट। ये कपाट क्या कहता है, भोजन को वापस आने से, छोटी आंत में वापस आने से रोकता है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, ड्यूडेनियम में एक विशेष प्रकार की छोटी छोटी ग्रंथियां पाई जाती हैं। क्या कहलाती हैं ये छोटी ग्रंथियां, तो ब्रूनर की ग्रंथियां कहलाती हैं। एग्जाम में पूछ सकते हैं ब्रूनर की ग्रंथियां कहाँ पाई जाती हैं, तो छोटी आंत में, छोटी आंत के ड्यूडेनियम पार्ट में ब्रूनर की ग्रंथियां पाई जाती हैं। काइम, काइम का पाचन तथा अवशोषण कहाँ होता है? तो काइम का पाचन तथा अवशोषण छोटी आंत में होता है। काइम मैंने बताया था कि जब भोजन अमाशय में जो लुगदी यानी मथ जाता है तो वही अधपचा भोजन क्या कहलाता है? काइम कहलाता है। काइम का अवशोषण करने के लिए वसा का इमल्सीकरण कौन करता है? तो पित्तरस करता है। पित्तरस का उत्पादन, भंडारण और स्रावण कहाँ से होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पित्तरस का उत्पादन यकृत से होता है, जबकि इसका भंडारण और स्रावण होता है पित्ताशय से। पोषक तत्वों के अवशोषित होने की गति बढ़ाकर पोषक तत्वों के अवशोषण को कौन बेहतर बनाता है? तो विलाई। विलाई जो है वह पोषक तत्वों को अवशोषण करने में और बेहतर बनाता है। अवशोषित पोषक तत्वों से भरा रक्त, जब हमारा भोजन डाइजेस्ट हो जाता है उसके बाद अवशोषित पोषक तत्वों से भरा रक्त कहाँ फिल्टर होता है? तो यकृत में फिल्टर होता है। यकृत में क्या होता है? यकृत में टॉक्सिन निकाले जाते हैं। ठीक है, टॉक्सिन निकाले जाते हैं। ग्रास नली या गलकोश का पीएच मान बताइए। तो ग्रास नली का पीएच मान 6.8 होता है। छोटी आंत का श्लेष्मक ऊतक का पीएच मान, छोटी आंत के जो श्लेष्मक ऊतक यानी म्यूकोस म्यूकोस होते हैं ना, उनका पीएच मान 8.5 होता है। क्या होते हैं? ये क्षारीय होते हैं। संपूर्ण बड़ी आंत को क्या कहते हैं? तो कोलान या फिर बृहदांत्र कहते हैं। ठीक है, बड़ी आंत के कितने भाग होते हैं ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। बड़ी आंत के कितने भाग होते हैं? तो देखिए, बड़ी आंत के होते हैं आरोही बृहदांत यानी असेंडिंग कोलान, फिर अनुप्रस्थ कोलान यानी ट्रांसवर्स कोलान और अवरोही यानी डिसेंडिंग कोलान। इसके बाद आ जाता है हमारा रेक्टम। रेक्टम ये भी क्या है? ये बड़ी आंत का पार्ट होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बड़ी आंत का आरंभिक भाग क्या कहलाता है? तो सीकम कहलाता है। जहां से प्रारंभ होता है तो वो स्थान क्या कहलाता है? सीकम कहलाता है। सीकम से इलियोसिकल वॉल्व के नीचे से सक्रिय अधनली संलग्न रहती है, क्या कहलाती है? तो वर्मीफॉर्म या अपेंडिक्स कहलाती है। जल का अवशोषण कहाँ होता है? Most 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 important point है, जल का अवशोषण बड़ी आंत में होता है। अग्नाशय रस में उपस्थित होते हैं, क्या उपस्थित होते हैं? तो पाचक एंजाइम उपस्थित होते हैं। लैंगरहैंस की द्वीपिकाओं का संबंध किससे होता है? तो अग्नाशय से होता है। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत है। शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि है। शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि अगर पूछ ले तो वह है थायराइड ग्रंथि। सामान्य व्यक्ति के यकृत का वजन कितना होता है? बारह सौ से सोलह सौ ग्राम। यकृत बंद रहता है, कहाँ बंद रहता है? तो यकृत कैप्सूल में। इस तरीके से आप देखेंगे तो यकृत जो है वह कैप्सूल में बंद रहता है। यकृत पर किसकी परत चढ़ी होती है? तो यकृत पर पेरिटोनियम की परत चढ़ी होती है। ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर कहाँ संग्रहित होता है? तो ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर यकृत और मांसपेशियों में संग्रहित होता है। ग्लाइकोजन ग्लूकोज में कहाँ परिवर्तित होता है? अभी तक हम लोगों ने देखा कि ग्लूकोज ग्लाइकोजन में इंसुलिन की वजह से परिवर्तित होकर यकृत और मांसपेशियों में संग्रहित हो जाता है। लेकिन अगर एग्जाम में पूछ ले, अब उल्टा क्वेश्चन ज्यादा पूछा है, तो ग्लाइकोजन ग्लूकोज में कहाँ कन्वर्ट होता है? तो यकृत में होता है। किसके जरिए होता है ये भी जानते रहिए। जो अग्नाशय की लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं होती हैं उनकी बीटा सेल्स से आपको पता है कि इंसुलिन निकलता है, लेकिन उनके अल्फा सेल्स से देखिए क्या निकलता है, ग्लूकागोन निकलता है। अल्फा सेल्स से ग्लूकागोन निकलता है, ग्लूकागोन हार्मोन निकलता है जो कि वापस ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करके हमारे शरीर के ऊर्जा स्तर को बढ़ाता है। Most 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 important point है, आप लोग इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा।
यकृत रक्त का थक्का बनाने के लिए किसका निर्माण करता है? तो प्रोटीन का निर्माण करता है। रक्त का थक्का जमाने के लिए थ्रोम्बिन प्रोटीन आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो उसका निर्माण कहाँ होता है? यकृत में होता है। पित्त रस किस पर कार्य करता है? वसा पर कार्य करता है। पित्ताशय कितनी परतों से मिलकर बना होता है? तो तीन परतों से। बाह्य परत को पेरिटोनियम होती है, मध्यवर्ती परत पेशी परत होती है, आंतरिक परत श्लेष्मा कला या एपिथेलियम ऊतकों की बनी होती है। आगे बढ़ते हैं। म्यूसिन का स्रावण कहाँ से होता है? तो आंतरिक परत में एपिथेलियम कोशिकाओं से म्यूसिन का स्रावण होता है। पित्तरस में जल की मात्रा बताइए, तो 88 से लेकर 97 परसेंट। पित्तरस के ठोस भागों को कितने भागों में बांटा गया है? तो दो भागों में, कार्बनिक और अकार्बनिक। कार्बनिक पदार्थ कौन कौन से होते हैं? तो कार्बनिक पदार्थ होते हैं सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम के क्लोराइड, कार्बोनेट तथा फास्फेट। ये हो गया कार्बनिक पदार्थ। अब देखिए अकार्बनिक पदार्थ, पित्तरस के अकार्बनिक घटक कौन कौन से होते हैं? तो श्लेष्मा क्या, म्यूसिन, यह एक प्रोटीन है। म्यूसिन क्या है? प्रोटीन है। उसके बाद दूसरा हो जाता है पित्त वर्णक यानी कि पिगमेंट। पिगमेंट में क्या होता है? बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। बिलीरुबिन या बिलीवर्डिन और बिलीवर्डिन, ये दो क्या होते हैं? पित्तवर्णक होते हैं। कहाँ? पित्तरस में पाए जाते हैं। इनका निर्माण रक्त के हीमोग्लोबिन से होता है। किससे होता है? रक्त के हीमोग्लोबिन से इनका निर्माण होता है। इन्हीं के कारण मल का यानी फीकस का जो कलर होता है वह कत्थई पित्तवर्णक के ही कारण होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। पित्त लवण तीसरा हो जाता है हमारा पित्त लवण, चौथा हो जाता है हमारा कोलेस्ट्रॉल। ये सारे पित्ताशय में पाए जाने वाले रस हैं। कोलेस्ट्रॉल, पित्त रस में कोलेस्ट्रॉल अधिक मात्रा में पाए जाने के कारण ही पित्ताश्मरी यानी कि गाल स्टोन बन जाता है। गाल स्टोन बनने का रीजन क्या है? पित्त रस में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक हो जाने के कारण। तो फ्रेंड्स यहाँ पर खत्म हो जाता है हमारा DIGESTIVE SYSTEM से रिलेटेड सारे important point. I hope session आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आएगा प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.